हीलो दोस्तों स्वागा थैं आपनों का हॉट स्पोर्ट स्टडी में दोस्तों मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था आपके SSC GD के ट्रेनिंग की दोरान आपको जो क्या सेलरी मिलनी है अभी दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि after training training के बाद आपकी salary कितनी होगी बिल्कुल accurate तरीके से मैं आपको salary slip में दिखाने वाला हूँ कौन-कौन से allowance आपको दिये जाएंगे दोस्तों आप hotspot study में नए आए हैं तो hotspot study को फटा-फट से सबसे पहले subscribe कर लें क्योंकि यहां पर हम आपको लगतार update देते हैं sscgd की और जो नई vacancy आती है उनकी लगतार यहां पर आपको update दी जाती है देखी दोस्तों यहां पर लिखा हुआ है month year जो है September 2020 की यह payslip है ठीक है जिसकी मैंने last time दिखाया था यह उसी की payslip है ठीक है यह training के बाद की है मैं आपको बता देता हूँ यहां पर हम basic pay देख लेते हैं इनका तो इनका जो basic pay है दोस्तों 22,400 रुपए है यह जो है September 2020 का जो है basic pay है 22,400 रुपए यह बढ़ गया था ठीक है अब यहां पर आप देखेंगे राशन मनी इनको जो राशन मनी मिली है दोस्तों 3519 रुपए इनको जो है राशन मनी मिली है अब यहां पर इस side में दोस्तों यह सारे allowance वगयरा लिखे हुए है और यह जो इस side में लिखा हुआ है यह है government deduction मतलब government पैसे कितने काटती है ठीक है तो देखें मैं आपको यहां पर दिखाता हूँ यहां पर बलर हुआ है मैं आप यहां पर दिखाता हूँ आप यहां पर देखेंगे दोस्तों एक और चीज बेसिक पे था आपका 22,400 रुपए रासन मनी आपको मिल रहा था 3,599 रुपए और जो risk allowance था यह जो risk allowance आप यहां पर देख सकते हैं 17,300 रुपए ठीक है यह risk allowance सबसे ज्यादा है 17,300 रुपए अब यह किसी ऐसी जगा पर duty कर रहे होंगे जहां पर खत्रा सबसे ज्यादा हो सकता है ठीक है जैसे जम्मू एंड कास्मीर में ठीक है या फिर किसी हेल एरिया में या फिर आप बोल सकते हैं नकसलियों के साथ ऐसी जगा duty कर रहे होंगे जहां पर खत्रा ज्यादा है इसलिए इनको यह risk allowance यहां पर जुड़ा हुआ है ठीक है यहां पर इनको कोब्रा allowance नहीं है क्योंकि यह कोब्रा में duty नहीं करते यह कोब्रा में duty कर रहे होते तो कोब्रा की allowance भी नहीं आपर दिया जाता ठीक है house rent allowance इनको मिला है 3584 रुपए जो है इनका house rent allowance है देखे 3584 रुपए यह house rent allowance था ठीक है अब यह dareness allowance जो है dareness allowance जो जो है 45,45 रूपpees है हूँ थोड़ा सा और जो रम All own क little रूप ए टिक है रम अलाउंस को sarà कि मिला हुआ तो रूप Lagun को सब्सक्राइब रूप के इनको डो 20 000 रूप 21 रुपए ठीक है 59,021 रुपए अब इस चीज़ को भी हम मैं वीडियो के आप बाद बताऊंगा आपको कि थोड़ी दिर बात की सभी को 59,021 रुपए मिलेगी या फिर इसके भी अलग-अलग वो होते हैं मैं आपको बताऊंगा भी रुकिये देखिये गॉर्मेंट यहां प यह आपको जो कटता है यह सब आपकी जब नौकरी खतम होती है तो उसके बाद आपको वापस मिल जाता है यहां पर आप देखेंगे जो नेट अमाउंट बना है दोस्तों आपका यह बना है 47,540 रुपए मतलब कि जो आपको हाथ में जो सेलरी मिली है वो है 47,540 रुपए अब दोस्तों देखें इनको जो है इनकी आप सेलरी देख सकते हैं इनकी सेलरी बहुत अच्छी है इनकी 50,021 रुपए बहुत ज़्यादा सेलरी होती है ठीक है अब आपको देखें क्या आप सभी को एतनी सेलरी मिलीगी तो देखें दोस्तों मैं आपको बताता हूँ यह करता है किस पे आपके रिस्क अलाउंस पे इनका देखिए रिस्क अलाउंस कितना ज्यादा है 17,300 रुपे इनका रिस्क अलाउंस है और यहीं से इनकी जो पेमेंट है बहुत ज्यादा बढ़ गई अब रिस्क अलाउंस भी यह तीन प्रकार का होता है दोस्तों ठीक है यदि आप ऐसी जगा जूटी कर रहे है जहां पर खत्रा है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है तो आपका risk allowance वहाँ पर कम रहेगा ठीक है मान के चलिए आपका risk allowance इतना रहेगा ठीक है इतना ठीक है और जहां पर थोड़ी ज़्यादा खत्रा है तो आपका risk allowance इतना हो जाएगा ठीक है जहां पर बहुत ज़्यादा खत्रह होता है तो आपका risk allowance इतना हो जाता है ठीक है और ये वाला जो है ये इतना है ठीक है 17,300 रुपे ठीक है इसी हिसाब से आपका risk allowance कम जादा होगा तो फिर आपकी payment भी कम ज़ादा होती रहती है नौर्मली लेकिन दोस्तों आपको ट्रेनिंग के बाद जो होती है आपकी payment बढ़ ही जाती है ठीक है आपकी training के बाद आपकी payment बढ़ जाएगी ठीक है अलग-अलग students की अलग-अलग हो सकती है जो का हो कौन कहाँ पा duty कर रहा है किस जगा duty उसे मिली है ठीक है ये सारी चीज़ें उसमें depend करती हैं दोस्तों आसा करता हूँ आप को ये slip समझ में आ गई होगी salary slip और दोस्तों आप पिछली वीडियो पे जाके देख लाए ना यदि आपने नहीं देखी है तो training के दौरान आपको कि training के दौरान की salary कितनी थी ठीक है 2019 में ठीक है और ये 2020 की salary है ठीक है तो आप जाकर देख सकते हैं वीडियो अच्छे लगी तो लाइक कर देना कुछ भी questions है तो आपका comment करके पूस सकते हैं चैनल को subscribe जरूर कर लेना लगतार update पाने के लिए